भारत माता की भारत माता की मेरे प्यारे देश वाचियों, मेरे परिवार जन आज वो शुब घड़ी है, जहम देश के लिए मर मिटने वाले, देश की आजहदी के लिए अपना जीवन समर्पित करने वाले, आजीवन संगर्ष करने वाले, फांसी के तक्त पर चड़कर के भारत मा की जय के नारे लगाने वाले अंगिनत आजहदी के दिवानों को नमन करने का ये परव है, उनका पुन्य समर्ण करने का परव है आजहदी के दिवानों ने, आज हमें, आजहदी के इस परव में स्वतंत्रता की सांस लेने के लिए स्वभाग्य दिया है ये देश उनका रणी है, ऐसे हर महापुरुष के प्रती हम अपना स्रद्धा बहा व्यक्त करते हैं मेरे प्यारे देश वात्यों, आज जो महानुभाव रास्त्र रक्षा के लिए और रास्त्र निर्मान के लिए पूरी लगन से, पूरी प्रतिवद्धा के साथ देश की रक्षा भी कर रहे हैं देश को नई उचाई पर ले जाने का प्रयास भी कर रहे हैं चाई वो हमारा किसान हो, हमारा जवान हो, हमारे नवजवानों का होसला हो, हमारी माता और बहनों का योगदान हो, दली थो, पीडी थो, सोची थो, वंची थो, अभावा के बीज भी, स्वतंत्रता के प्रति उसकी निश्टा, लोग तंत्र के प्रति उसकी त्रद्धा, ये पूरे बिश्व के लिए एक प्रेरग घटना है, मैं आज ऐसे सभी को आधर पुर्वक नमन करता हूं, प्राकृतिक आपदा के कारण, हम सब की चिन्ता बढ़ती चली जा रही है, प्राकृतिक आपदा में अनेक लोगों ने अपने परिवार्जन खोए हैं, संपत्ति खोई हैं, राष्ट्र ने भी पारावार नुक्सान भोगा है, मैं आज उन सब के प्रती अपनी संबेदन अव्यक्त करता हूं, और मैं उन्हें विश्वाद दिलाता हूं, कि यह देश इस संकट की घड़ी में उन सब के साथ खड़ा है, मेरे प्यारे देश स्वाचियों, हम जरा आज़ादी के पहले के वो दिन याद करें, सैंकडो साल की गुलामी, हर कालखन संगर्ष का रहा, युवा हो, बुजर्ग हो, किसान हो, महिला हो, आदिवाचि हो, उन्होंने, गुलामी के खिलाब, जंग लड़ते रहे, अभिरत्न जंग लड़ते रहे, इतियास गवाँ है, कि 1857 के स्वाता संगराम जिसको हम याद करते हैं, उसके पुर्व भी, हमारे देश के कई आदिवाचि छेत्र थे, जहां आजादी का जंग लड़ा जाता था, शाथियों, गुलामी एदा इतना लंबा काल खाना, जुल्मी शाचक, अप्रम पार यातनाएं, सामाने से सामाने मानवियों का विस्वात तोड़ने की हर्थ करकीव है, उसके बावजुद भी, उस समय की जन संग्खा के हिसाब चारिब 40 करोर देश वासी, आजादी के पुर्वत, 40 करोर देश वासीों ने, वो जज़वा दिखाया, वो सामर्थ दिखाया, वो एक सपना लेकर के चले, एक संकल्प लेकर के चलते रहे, जूजते रहे, एकी स्वर्था बंदे बातरम, एकी सपना था, भारत की आजादी का, 40 करोर देश सवासीों ने, और हमें गर्व है, कि हमारी रगों में उनी का खून है, वो हमारे पुर्वज थे, सिर्फ 40 करोर, 40 करोर लोगों ने, दुनिया की महा सत्ता को उखाड़ करके भैंच दिया था, गुलमी की जंजरों को तोड़ दिया था, अगर हमारे पुर्वज, जिनका खून हमारी रगों में है, आज हम तो, 140 करोर है, अगर 40 करोर, गुलमी की बेडियों को तोड़ सकते हैं, अगर 40 करोर, आजहादी के सपने को पुर्ण कर सकते हैं, आजहादी लेकर के रह सकते हैं, तो 140 करोर देश की मेरे नागरीक, 140 करोर मेरे परिवार जान, अगर संकल पले करके चल पड़ते हैं, एक दिशान निर्धारित करके चल पड़ते हैं, कदम से कदम मिलाकर, कंदे से कंदा मिलाकर, अगर चल पड़ते हैं, तो चुनोतियां कितनी भी क्यों न हो, अभाव की मात्रा कितनी हित्तिव्र क्यों न हो, संसाधनों के लिए जूजरे की नौबत हो तो भी, हर चुनोति को पार करते हुए, हम सम्रद्ध भारत बना सकते हैं, हम 2047 विट सीज भारत का लक्ष प्राप्त कर सकते हैं, अगर 40 करोर देशवासी अपने पुर्शार्थ, अपने समरपर्श, अपने त्यार्थ, अपने बलिदान से आजादी दे सकते हैं, आजाद भारत बना सकते हैं, तो एक सो 40 करोर देशवासी उसी भाव से संब्रद्ध भारत भी बना सकते हैं, साथियों वो एक समय था जब लोग देश के लिए मरने के लिए प्रतिबद्दत है और आज़ादी मिली थी सहीं आज़े समय है और देश के लिए जीने की प्रतिबद्दता अगर देश के लिए मरने की प्रतिबद्तता आज़ादी दिला सकती है तो देश के लिए जीने की प्रतिविद्धता सम्रुद्ध भारत भी बना सकती है। साध्यों, विक्सिक भारत 2047 इस दरब भाषन के शब्द नहीं है। इसके पीछे कठोर परिश्रम चल रहा है। देश के कोटी कोटी जनों के सुझाओं लिये जा रहे हैं। और हमने देश वाशियों से सुझाओं मांगे। और मुझे प्रसंदता है कि मेरे देश के करोरों नागरिकों ने विक्सिक भारत 2047 के लिए अंगिनत सुझाओं दिये है। हर देश वाशि का सपना उसमें प्रतिमिंबित हो रहा है। हर देश वाशि का संकल्प उसमें जलकता है। युवा हो, गुजुर्ग हो, गाउं के लोग हो, शहर के लोग हो, किसान हो, कामदार हो, दलीत हो, आदिवासी हो, पहड़ों में रहने वाले लोग हो, जंगल में रहने वाले लोग हो, शहरों में रहने वाले लोग है। हर किसी ने 2047 में जब बेश आजादी का सो साल मनाएगा तब तक विश्षित भारत के लिए अनमोल सुझाव दिये हैं और मैं जब इन सुझाओं को देखता था मेरा मन प्रसंद हो रहा था उन्होंने क्या लिखा कुछ लोगों ने कहा कि दुनिया का स्किल्ड केपिटल बनाने का सुझाव हमारे सामने रखा तक विश्षित भारत के लिए कुछ लोगों ने भारत को मैनुफेक्चरिंग का ग्ल भारत के हमारी उनिवर्सिटी ग्लोबल बने इसके लिए सुझाव दिया कुछ लोगों ने ये भी कहा कि क्या आजादी के इतनी सालों के बाद हमारा मीडिया ग्लोबल नहीं होना चाहिए कुछ लोगों ने ये भी कहा कि हमारा स्किल्ड हुआ विश्व की पहली पसंद बन बनना चाहिए कुछ लोगों ने सुझाओ दिया भारत को जल्द से जल्द जीवन के हर छेत्र में आत्मंदिर फर बनना चाहिए कई लोगों ने सुझाव दिया कि हमारे किसान जो मोटा नाच पादा करते हैं जिसको हम स्री अन्न कहते हैं उस सूपर फूर को दुनिया के हर डाइनिंग टेबल पर पहुचाना है हमें विश्व के पोशन को भी बल देना है और भारत के छोटे किसानों के भी मजबूती देनी है कई उन सब में गवननंस के रिफॉर्म की बहुत जरूरत है कई लोगों ने लिखा कि न्याय के अंदर जो विलंब हो रहा है उसके प्रतिचिंता जाहिर की और ये भी कहा कि हमारे देश्ट में न्याय ववस्ता में रिफॉर्म की बहुत बड़ी जरूरत है कई लोगों ने लि शासन प्रतासन में कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए एक अभ्यान चलाने का सुझाव दिया बहुत सारे लोगों ने ये सपना भी देखा है कि अंतरिक्ष में भारत का स्पेस टेशन जल्द से जल्द बनना चाहिए किसे ने कहा भारत की जो परंपरिक ट्रेडिशनल मेडिसि ज है दुनिया जब Turkey हेकर की तरफ जा रही है तब हमें भारत की पारंपरिक औसे दिया औं वुप्य को विकिशित करना चाहिए आक कोई कहते हैं कि कि अब देर नहीं होनी चाहिए भारत जल्द से जल्द दुनिया की तीसली सबसे बड़ी एकॉ elastic ब्णना चाहिए सात्यों मैं इसलिए पढ़ रहा हता कि मेरे देश वाचियों ने सुझाव दिये मेरे देश के सामाने नागरीक ने ये सुझाव हमें दिये है मैं समझता हूँ जब देश वाचियों के इतनी विशाल सोच हो देश वाचियों के इतने बड़े सपने हो देश वाच्यों के इन बातों में जब संकल्प जलकते हो तब हमारे भीतर एक नया संकल्प द्रड़ बन जाता है हमारे मन में आत्म विश्वात नहीं उचाहिद पर पहुंच जाता है और साजियों देश वाच्यों का ये भरोसा सरफ कोई intellectual debate नहीं है ये भरोसा अनुभव से निकला हुआ है ये विश्वास लंबे कालखन के परिशम के पैदावर है और इसलिए देश का सामान ने मान भी याद करता है जब लाल किले से कहा जाता है कि हिंदुस्तान के 18,000 गाओं में समय सिवा में बिजली पहुंचाएंगे और वो काम हो जाता है तब भरोसा मजबूत हो जाता है जब यह तैं होता है का आजहती के इतने सालों के बाद भी डाई करोर परिवार ऐसे हैं जहां बिजली नहीं है वो अंदेरे में जिंदिक विवजारते हैं डाई करोर घरों में बिजली पहुँच जाती है तब सामान ने मानवी का भरोसा बढ़ जाता है जब ब्लार किर्ज़ स्वच्य भारत की बात कही जाए तब इस देश के अगरीम हरोर पंग्ती में बैठे विये लोग हो गाउं के लोग हो गरीब बस्ती में रहने वाले लोग हो छोटे छोटे बच्चे हो हर परिवार के अंदर स्वच्चता क्या वाथावन बन जाए स्वच्चता की चर्चा हो स्वच्चता के संदन में एक दूसरे को रोक तोकने का निरंतर प्रयाद चलता रहे मैं समझता हूं कि ये भारत के अंदर आई हुई नई चेतना का प्रतिविम है जब देश के सामने लाल के लिए से कहा जाए कि आज हमारे परिवारों में तीन करोर परिवारे से हैं जिरके घर में नल से जल मिलता है आवशक है हमारे इन परिवारों को पीने का शुद्ध पानी पहुँचे जल जीवन मीशन के तहट इतने कम समय में नए 12 करोर परिवारों को जल जीवन मीशन के तहट नल से जल पहुँच रहा है आज 15 करोर परिवार इसके लाभारती बन चुके है हमारे कौन लोग बंचित थे इन व्यवस्ताओं से कौन पीछे रह गए थे समाज के अगरिम पंक्ति के लोग इसके लिए अभाव में नहीं जीते थे मेरे दलीत, मेरे पीडीत, मेरे शोशीत, मेरे आदिवासी भाईबेन मेरे गरीब भाईबेन, मेरे जुगी जोपनी में जिन्दगी गुजादने वाले लोग बही तो इन चीजों के अभाव में जी रहे थे हमने अनेरे एक ऐसे प्राथवी के आवस्ताओं की पूर्ती के लिए जो प्रयास किया और उसका परिणाम हमारे इन सारे समाज के बंदूओं को मिला है हमने वोकल फ़र लोकल का मंत्र दिया आज मुझे खुसी है कि वोकल फ़र लोकल ने अर्थ तंत्र के लिए एक नया मंत्र बन गया है हर डिस्ट्रीक अपनी पैदावर के लिए गर्व करने लगा है रिन्यूबल एनर्जी का संकर पलिया था जीट प्वेंटी समों के देशों ने जितना किया है उससे जादा भारत ने किया है और भारत ने उर्जा के खेत्र में आत्मा निर्वर मंड़े के लिए ग्लोबल बार्मिंग की चिंताओं से मुक्त पाने के लिए हमने काम किया है सात्यों देश गर्व करता है आज जब फुन्टेक की सभलता उगलेकर पुरा विश्व भारत से कुछ सीखना समझना चाहता है तब हमारा गर्व और बढ़ जाता है सात्यों हम कैसे भूल सकते हैं कोरोना के वो संकिट का बिश्व में सबसे तेजगती से करोडों लोकों को वेक्सिनेशन का काम हमारे इसी देशों में हुआ यही देश है जो कभी आतताई आतंकवादी हमें आकर के मार के चले जाते थे जब देश की सेना सर्जिकल स्ट्राइक करती है जब देश की सेना एर स्ट्राइक करती है तो देश के नवजमानों का सीना उंचा हो जाता है तन जाता है गर्व से भर जाता है और यही बाते हैं जो आज 140 करोड देश स्वाच्यों का मन गर्व से भरा हुआ है आत्म विश्वाच से भरा हुआ है साथियों इन सारी बातों के लिए एक सुविचारिज प्रयास हुआ है। रिफॉम की परंपरा को सामर्थ दिया गया है। नकर तरीकों के नकर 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 को ले करके और जब राजनितिव नेत्रुत्व की संकल्प शक्ति हो दड़ विस्वात हो जब सरकारी मशिनरी उसको लागू करने के लिए समर्पन भाव से जुड़ जाती है और जब देश के हर नागरी उस सपने को पूरा करने के लिए जन भागी दारी करने के लिए जन अंदोलन बनाने के लिए आगे आता है तब हमें निस्षित प्रणा मिलता ही रहता है। मेरे प्यारे देश्वासियों हम यह न समय बिताया है जब होती है चलती है अरे यारे तो चलेगा अरे हमें क्या महनत करने की जरूता है अरे मामला है आगने पेड़ी दिखेगी अरे हमको मोका मिला है यार मोच कर लो आगे वाला आगे का जाने हमें क्या कर रहा है हम अपना समय निकाल दे अरे नया करने जाओग यही का माहोल बन गया था और लोग तो कहता है रे छोड़ो आप कुछ होने वाला नहीं है चलो ऐसा ही मन मर गया था हमें इस मानसिक्ता को तोड़ना था हमें विश्वास से भरना था और हमने उदिशा में प्रया किया कई लोग तो कहते थे अरे अगली पीड़ी के लिए काम महमाद भी से क्यों करें हम तो आज का देखे हैं लेकिन देश का सामान ने नागरी ये नहीं चाहता था वो बडलाव के इंतजार में था वो बडलाव चाहता था उसकी ललक थी लेकिन उसके सपनों को किसी ने तबज्जू नहीं दी उसके आशा अकांशाओं को पेश्चाओ वो रिफॉंस का इंतजार करता रहा हमेज नवजवानों के सपने हो संकल्प हो अकांगशय हो उनके चीवन में बड़लाव लाने के लिए रिफॉर्म का बार्ख हमने चूना और मैं देश वाद्शियों को विश्वाद दिलाना चाहता हूँ रिफॉर्म के प्रति हमारी जो प्रतिबत्ता है वो पिंक पेपर के एडिटोरियल के लिए सिमित नहीं है हमारे रिफॉर्म की ये प्रतिबत्ता है वो चार दिन की वहवाही के लिए नहीं है हमारी रिफॉर्म की प्रक्रिया किसी मजबूरी में नहीं है देश को मजबूती देने के इरादे से है और इसलिए मैं आज क्या सकता हूँ रिफॉर्म का हमारा मार्ग एक प्रकार से ग्रोफ की ब्लूप्रिंट बनी हुई है ये हमारा रिफार्म ये ग्रोफ ये बढ़लाओ ये सिरफ डिबेट कलब के लिए इंटलेक्ट्वल सुसाइटी के लिए एक्सपर्ट लोगों के लिए सिरफ चर्चा का विश्य नहीं है साथियों हमने राजनिती मजबूरी के कारण नहीं किया है हम जो ग्ल्टी कर रहे है और राजनिती का भागा गुणा करके नहीं सोते हैं हमारा एक ही संकल्प होता है नेशन फर्स नेशन फर्स रास्तहित सुप्रेम ये मेरा भारत महान बने इसी संकल्प को लेकर करके हम कदम उठाते हैं साथियों जब रिफॉर्म की बात आती है एक लंगा परिवेश है अगर मैं उसकी चर्चा में चला जाओंगा तो साइद गंटों निकल जाएंगे लेकिन एक छोटे सा उदान देना चाहता हूं बैंकिंग शेतर में जो रिफॉ काम हुआ अब सोचिए बैंकिंग शेतर का क्या हाल का नविकास होता था नविस्तार होता था नविस्वाद बढ़ता था इतना ही नहीं कि जिस प्रकार की कारणा में चले उसके कारण हमारे बैंक संक्रटों से गुजर रहे थे हमने बैंकिंग सेक्टर को मजबूत बनाने कि लिए अनेक भी रिफार्म्स किये और आज उतका गारां हमारी बैंक विश्व में जो इनी गुनी मजबूत बैंक के हैं उसमें भारती बैंकों ने अपना स्थान बनाया है और जब बैंक मजबूत होती है ने तब फॉर्मल एकानोमी की ताकत भी बढ़ती है जब बैंक क कि व्योस्ता बन जाती है जब सामान ने खास करके मद्यमबर के परिवार की जो रिक्वार्मेंट होती है उसको पूरा करने की सबसे बड़ी ताकत बैंकिंग सेक्टर में होती है अगर उसको होम लोन चाहिए उसको वेहिकल का लोन चाहिए मेरे किसान को ट्रेक्टर के मुझे तो खुची है कि मेरे पशु पालग भी मेरे मज़ली पालन करने वाले भाई बहन भी आज बेंक को से लाब ले रहे हैं सब्सक्राइब पैसों की जरूत होती है अपने नित्य मर्जी प्रप्रगति के लिए और उस काम को हमारी मजबूत बैंकों के कारणा संभव हुआ है कि साथ्यों कि दुर्भागिस हमारे देश में आजादी तो मिली लेकिन लोगों को एक प्रकार चे माई बाप कल्चर से घुजरना पड़ा सरकार के पास मांगते रहो सरकार के पास हाथ फालाते रहो किसी की सिफार इसके लिए रास्ते खोथते रहो वही कल्चर डेवलप हुआ था आज हमने गवर्णनस के इस मोडेल को बदला है आज सरकार खुद लाभारती हितार्थी के पास जाती है आज सरकार खुद उसके घर गैस का चुला पहुचाती है आज सरकार खुद उसके घर पानी पहुंचाती है, आज सरकार खुद उसके घर बिजली पहुंचाती है, आज सरकार खुद उसको आर्थिक मदद दे करके विकास के नए आयामों को चरकार नेकले प्रेलित करती है, पोतसाइच करती है, आज सरकार खुद नव जबान के स्किल development के लिए अनेक बित कदम उठा रही है शाथियों बड़े reforms के लिए हमारी सरकार बहुत ही प्रतिवत है और हम इसी के द्वारा देश में प्रगति की राह को चुनना चाहते हैं साथियों देश में नई व्यवस्ताइब बन रही है देश को आगे ले जाने के लिए अनेक बीत नीतियों को अनेक बीत पालिसिस को निरंतर बनाया जाए है और नए सिस्टिम पर देश का भरोसा भी बढ़ता रहता है निरंतर बढ़ता रहता है आज जो 20-25 साल का नवजवान है जो 10 साल पहले जब 12-15 साल की उमर का नवजवान था उसने अपनी आखों के सामने ये बड़लाब देखा है 10 साल के फीतर फीतर उसके सपनों का अकार मिला है धार मिली है और उसके आत्मे विश्वास में एक नई चेतरा जगी है और वही देश का एक नया सामर्त के रुपे उभर नावजवाद आज विश्व भर में भारत की साख बड़ी है भारत के प्रति देखने का नजरिया बड़ला है आज विश्व में युवाओं के लिए संभावनाओं के द्वार खुले है रोजगार के अंगिनित नए अवसर चुशाइद आज आदि के इतने सालों के बाद भी नहीं आये थे वो आज उनके दरवाजे पर दस्थक दे रहे संभावनाओं बढ़ती गई है मैं नए मोके बंदहे है मेरे देश के युवाओं को अब दीरे दीरे चलने का इरादा नहीं है मेरा देश का नव जवान incremental प्रगति में विश्वात नहीं करता मेरा देश का नव जवान चलांग मारने के मूड में है को छलांग मार किने के नई शिद्धियों को प्राफ्ट करने के बूड बहुत है मैं कहना चाहूंगा भारत के लिए गोल्ड नेरा है बेश्विक परिसिद्धियों के तुलना में भी देखें ये गोल्ड नेरा है ये हमारा स्वर्णिम कालखंड है मेरे तियारे देस वाज़ियों ये आफसर हमें जाने नहीं देना है ये मोका हमें जाने नहीं देना चाहिए और इसी मोके को पकड़ करके अपने सपने और संकल्पों को लेकर कर चल पड़ेंगे तो हम देश की सुनिम भारत की जो अपेछ्शा और हमें विक्सित भारत का 2047 का लक्ष हम पूरा करके रहेंगे हम सद्यों की बेडियों को तोड़ करके निकले हैं आज तुरिजम का ख्षेत्र हो MSMS का ख्षेत्र हो एजुकेशन हो हेल्ड सेक्टर हो टांसपर्ट सेक्टर हो खेती और किसानी का सेक्टर हो हर सेक्टर में एक नया आधुनिक सिस्टिम बन रहा है हम विश्व की best practices को भी आगे रखते हुए हम आमारे देश की परिच्चितियों के अनुसार आगे बढ़ना चाहते हैं हर सेक्ट सेक्टर में आधुनिक्ता की जरूरत है नएपन की जरूरत है टेक्नलोजी को जोडने की जरूरत है और हर सेक्टर में हमारी नई नीत्यों के कारण इन सारी क्षेत्रों में नया सपोर्ट मिल रहा है नई ताकत मिल रही है हमारे सारे अवरोध हटे हमारी बंदी से दूर हो हम पूरे सामर्जा के साथ चल पड़े ठील उठे सपनों को प्रा करके रहे सिद्धी को हम अपने नीकड देखे हम आत्मसाथ करे उस दिशा में हम चलना है अब आप देखिए कितना बड़ा बड़ा वरा है मैं एकनम जमिनिस्टर की बात करूँ विमेन सेल्फ हेल्फ गुरूप आज दस साथ में हमारे दस करोड बहने विमेन सेल्फ हेल्फ गुरूप में जुड़ी है दस करोड नई बहने हमें गर्व हो रहा है कि हमारे सामान ने परिवार की गाउं की दस करोड में लाए आर्थिक रुप से आत्मा निर्भर बन रही है और जब महिला आर्थिक रुप से आत्मा निर्भर बनती है तब परिवार की निर्णे प्रक्रिया की हिस्सेदार बनती है एक बहुत बड़ी सामाजी परिवर्तन की गारंटेर करकाती है मुझे गर्म है इस बात पर लेकिन साथ साथ मुझे गर्म है इस बात का भी है कि हमारे CEO आज दुनिया भर के अंदर अपनी धाग जमा रहे हैं भारत के हमारे CEO विश्व भर में अपनी धाग जमा रहे हैं हमारे लिए खुशी की बात है कि एक तरफ मेरे CEO दुनिया भर में नाम कमा रहे हैं भारत का नाम बढ़ा रहे हैं तो दूसरी तरफ विमेंज सेल्फ होल गुरूप से एक करोड मेरी सामान ने परिवार की माताय बेने लखपती दीदी बनती है मेरे लिए ये भी उतना ही गर् है अब हमने इसेल्फ होग रुप को 10 लाग रुपे से 20 लाग रुपे देने का निर्ट किया अब तें 9 लाग करोड रुपी है बैंकों के माध्यम से हमारे इन विमेंज सेल्फ होग गुरूप को मिले है और जिसके मदद से वो अपने अने वित कामों को बढ़ावा रहे है मेरे साथियों, मेरे नवजवान इस तर ध्यान दे, स्पेस सेक्टर एक फ्यूचर है हमारे साथ जुड़ा हुआ, एक महतोपुन पहलू है, हम उस पर भी बल दे रहे हैं, हमने स्पेस सेक्टर में बहुत रिफॉर्म किये हैं, जिन बंधनों में हमने स्पेस सेक्टर को आता हमारा स्पेस सेक्टर भारत को एक शक्ति शाली राष्ट बनाने का एक महत्वपुन अंग है और हम इसको दूर की सोच के साथ मजबूती दे रहे हैं आज प्रावेट सेटिलाइट प्रावेट रॉंकेट लांच हो रहे हैं ये गर्वे की बात हैं आज मैं कह सकता हूं ज नियत सहीद होती है और पूर्ण समर्पन से राष्ट का कल्यान यही मंत्र होता है तो निश्चित प्रणाम हम प्राव तक करके रहते हैं मेरे प्यारे देश्वास जीओं आज देश में नए अवसर बने तब मैं कह सकता हूं दो चीज़े और हुई जिसने विकास को एक गती दी है विकास को एक नई शलांग दी है और यह है पहला है आधुनिक इंफ्रास्रक्टर का दर्बान हमने इंफ्रास्रक्टर को आधुनिक बनाने के दिशा में बहुत बड़े कदम उठाए हैं और दूसरी तरफ सामान ये मानिवी के जीवन में जो बादाएं है इस अब लिविंग का हमारा जो सपना है उस पर भी हमने उतना ही बल दिया है पिछले एक दसक्मे अभूत पर वह इंफ्रास्रक्टर का अभी कास हुआ है रेल हो रोड हो एरपोर्ट हो पॉर्ट हो ग्रॉट्मेंट करेक्टिविटी हो गाउं गाउं नए स्कूल बनाने की बात हो जंगलों में स्कूल बनाने की बात हो दूर सुदूर इलाकों में अस्पताल बनाने की बात हो आरों के मंदिर बनाने की बात हो मेडिकल कॉलेजों का काम हो अविश्मान आयरों के मंदिरों का निर्मान चलता हो साथ हजार से जादा अमरुत सरोवर बने हो दो लाग पंचायतों तक अप्टिकल फाइबर नेटवर्क पहुंचा हो नहरों का एक बहुत बड़ा जान बिछाया जा रहा हो चार करोर पके घर बनना गरीबों को एक नया आस्रे मिलना तीन करोर नए घर बनाने के संकपन के साथ आगे बढ़ने की हमारी कोशिज हो हमारा पुर्वी भारत नौर्टिस्ट उसका इलाका आज इंफ्रासेक्टर के लिए जाने जाना लगा है और हमने ये जो कया कल्प किया है उसका सबसे बड़ा लाप समाच के उन वर्गोतम हम पहुचे हैं जिब ग्रामिन शड के बहां बनी है जिन की तरव कोई देखता नहीं था जिस इलाको को नहीं देखता था जिन गावों को नहीं देखता था दली थो, पीडी थो, छोची थो, वंची थो, पिछले हो, आदिवासी हो, जंगल पर रहने वाले हो, दूर सुधूर पहडों पर रहने वाले हो, सीवा वर्तिस्थान पर रहने वाले हो, हमें उनकी आवश्यक्ता की पूर्ति की है, हमारे मच्वारे भाईब्यानों की आवश शैली में रहा है और उस सबसे सबसे बड़ा लाब मेरे युवाओं को होता है। उनको नएने औसर मिलते हैं नएने ये खेत्र में कदम रखने का उसके लिए सम्मावननाय मन जाती है। और बही तो सबसे ज़्यादा रोजगार दे रहा है और सबसे ज़्यादा रोजगात प्राप्त करने का अवसर इनी समय में उनको मिला है हमारा जो मद्नमबर के परिवार है मद्नमबर के परिवार को क्वालिटी ओफ लाइफ वो स्वाभावी को इसके अपेक्षा रहती है वो देश के लिए बहुत देता है तो देश का भी दाइत्व है कि उसकी जो क्वालिटी ओफ लाइफ पर जो उसके पेक्षा है सरकार की कषिनाईयों से मुक्ति की उसकी जो पेक्षा है उसको पूर्ण करने के लिए हम निरंतर प्यात करते हैं और मैंने तो सपना देखा है कि 2047 जब विक्षित भारत का सपना होगा तो उसकी एक ही काई ये भी होगी कि सामान्य मानुवी के जीवन में सरकार की दखले कम हो जहां सरकार की जरुवत हो वहां अभाव नहो और जहां सरकार की बेवकारण प्रभाव भी नहो इस प्रकार की ववस्ताग पर हम प्रतिवर्दीत है मेरे प्यारे देश वाचियो हम जरुत छोटी छोटी जरुतों पर भी ध्यान देते हैं हम छोटी छोटी आवस्चताओं पर ध्यान देते हैं और उसको लेकर हम चलते हैं चाहे हमारे गरीब का घर का चूला जलता रहे गरीब की माँ को कभी आंसु पी करके सोना न पड़े और इसके लिए मुप्ति इलाज की योजना हमारी चल देए बिजली पानी यैस अब सैचुरेशन के मूड पर है और जब हम सैचुरेशन की बात करते वो स्थ प्रतीशत होत है तो उसको जाती वाद का रंग नहीं लगता है जब सैचुरेशन होता है तो उसको में पान ठीकता का रंग नहीं लगता है जब सैचुरेशन का मंत्र होता है तब सच्चे अर्थ में सबका साथ सबका विकास का मंत्र साकार होता है लोकों के जीवन में सरकार की दखल कम हो उस दिशा में हमने हजारों कम्प्लाइंसिज के लिए सरकार सामान ने मानवी पर बोज दाजती थी उन सारे कम्प्लाइंसिज को धूर किया हमने देश वाजियों के लिए देश हजार से जादा कानूनों को खत्प कर दिया ताकि कानूनों की जंजाल के नदेश स्वाजियों को फस्तना न पड़े हमने छोटी-छोटी गलतियों के कारण ऐसे कानू बने थे उनको जेल पे अदर तकेल दिया जाए हमने उन छोटे-छोटे कारणों से जेल जाने के जो परंपराय थी उन सारे कानूनों को नश्ट कर दिया और कानूनों को जेल बेजने के प्रावदान को व्यवस्ता से बाहर कर दिया है आज हमने जो आज़ादी के विरासत की विरासत के गर्वे की बात हम जो करते हैं सद्धियों से हमारे पास जो क्रिमिनल लौ थे आज हमने उसको नए क्रिमिनल लौ जिसको हमने नयाई सहीता के रूप में और जिसके मूल में दन नहीं पर नागरी को नयाई इस भाव को हमने प्रबल बनाया है इज प्रबल लिविंग बनाने लिये देश को आपी मिशन में काम करret हूं हर लेवल पर मैं सरकार के प्रतिनीतित हों का आवहन करत Hey मैं जन प्रतिनीती वह किसी भी दल के क्यों नहीं किसी भी राज्य के क्योंनों सबसे आगर करता हूँ कि हमने एक mission mode में ease of living के लिए कदम उठाने चाहिए मैं हमारे युवाओं को professionals को सब को मैं कहना चाहता हूँ आप अपने स्थान स्थान पर जहां पर आपको छोटी छोटी दिक्कते होती है आप उसके solution को लेकर के सरकार को चिठी लिखते रहिए सरकार को बताईए कि बिना कारण की कठिनाई आए उसको दूर करने से कोई नुक्सान नहीं है मैं पक्का मानता हूँ आज सरकार ये सम्वेदन सिल है हर सरकार थान ये स्वाराज के समस्ता होगी या राज सरकार होगी या केंदर सरकार होगी उसको तवज्जू देगे गवननस में रिफोर्म्स ये हमें विक्षिद भारट एट 2047 के सपने के लिए हमने उसको जोड लगा करके आगे बढ़ाना होगा ताकि सामान ने मानवी के जीवन में अवकास ही अवकास पादा हो रुकावटे खत्म ही खत्म होती चली जाए नागरीकों का dignity of citizen नागरीकों के जीवन में सम्मान मिले डिलिवरी के समझ में कभी किसी को ये कहने के मौबद नाया कि ये तो मेरा हक ठक मुझे मिला नहीं उसको खोजना न पड़े सरकार के गवर्नस में डिलिवरी सिस्टिम को और मजबूदी चाहिए आप देखिए देश में जब हम reform की बात करते हैं आज देश में करीब करीब तीन लाख समस्ताएं काम करिए चाए पंचायत हो नगर पंचायत हो नगरपाली का हो महानगरपाली का हो यूटी हो स्टेट हो डिस्टिक हो छोटी मोटी तीन लाख करीब करीब काईया है अगर ही हमारे तीन लाख की काईयों को मैं आज आवान करता हूँ कि अगर आप सान में अपने स्तरपन जिन चीचों की जरूत है सामान ने मान्रवी के लिए डो रिफॉर्म करें च्ला नहीं कह रहा हो मेरे सातियों एक पंचा ये तो एक राजचे सरकार हो कोई भागो सिरफ एक साल में दो रिफॉर्म और उसको जमीन पर उतारें आप देखिए हम देखते ही देखते ही एक साल में करीब परी 25-30 लाख रिफॉर्म कर सकते हैं जब 25-30 लाख रिफॉर्म हो जाए तब सामान ये मानवी का विश्वास कितना बढ़ जाएगा उसकी शक्ति रास को नहीं इचाई पर ले जाने में कितनी काम आएगी और इसलिए हम अपने स्तर पर होती है चलती से मुक्ति पाकर के बदलाओं के लिए आगे आए हिम्मत के साथ आगे है और सामान ये मानवी की जरुत छोटी-छोटी जरुत होती है पंचायट लिबल पर भी वो मुसीबते जेल रहा है उन मुसीबतों से हम मुक्ति दिलाएं तो मुझे पक्का भी स्वास है कि हम सपनों को पार कर सकते हैं मेरे प्यारी देश स्वासियों आदेश आकांग्छाओं से भरा हुआ है हमारे देश का नवजमान नई सिद्ध्यों को चुमना चाहता है नए नए सिखरों पर कदम रखना चाहता है और इसलिए हमारी कोशिज है हर सेक्टर में कार्ये को हम गती दे तेज गती दे और उसके बारा पहले हम हर सेक्टर में नए आउसर पैदा करे दूसरा इस बदलती हुई भवस्ताओं के लिए जो सपोर्टिम इंफ्रसक्टर चाहिए उन्हें इंफ्रसक्टर पर हम बदलाओ के मजबूती देने के दिसा में काम करे और तीसरी बात है नागरीकों की मुलभूत सुविधाओं की विशे में हम प्रात्विक्ता दें उसक सुसाइटी का निर्माण किया है और उसके पन्राम सरूप आज समाज खुद एक विश्वास से भड़ा हुआ है हमारे देश वास्चों की आकांचा है उनका एस्प्रेशन्स हमारे नव जबानों की उर्जा हमारे देश के सामर्थे के साथ जोड़ करके हम आगे बढ़ने की एक लड़क ले करके चल रहे है मुझे पी स्वाद है रोजगार और स्वरोजगार नए रिकॉर्ड के आउसर पर हम काम किया है प्रति व्यक्ति आज आज दोगुनी करने में हम सभल हुए हैं ग्लोबल ग्रोथ में भारत का योगदान बढ़ा है भारत का एक्पोर्ट लगातार बढ़ रहा है विदेशी मुदरा भंडार लगातार बढ़ा हुआ है पहले से दोगुना पहुचा है ग्लोबल संस्तानों का भारत के प्रति भरोसा बढ़ा है मुझे विश्वात है भारत की दिशास ही है भारत की गती तेज है और भारत के सपनों में सामर्थ हैं लेकिन इस सब के साथ संबेदन सिल्का का हमारा मार्ग हमारे लिए उर्ज्या में एक नई चेतना भरता है ममभाव हमारे कारे के सैली है समभाव भी चाहिए मममभाव भी चाहिए उसको ले करके हम चलना है साथियों मैं जब करोना काल को याद करता हूँ करोना की वेश्विक महामारी के भीश सबसे तेजी से एकोनोमी को बहतर बनाने वाला कोई देश है तो वो देश भारत है तब लगता है कि हमारी दिशा सही है जब जात पात मत पंथ उपर उठकर हर गर्थिरंगा फैराये जाता है तब लगता है देश की दिशा सही है आज पुरा बेश तिरंगा है हर गर तिरंगा है न कोई जात है न कोई पात है न कोई उच है न कोई नीच है सभी भागती है यही तो हमारी दिशागी ताकत है जब हम पतीश करों लोगों को गरीबी से बार निकालते है तब हमारा विश्वास पक्का हो जाता है कि हमने गती को बराबर मैंटेन किया है और सपनों को साकार करना अब दूर नहीं है जब सो से अधिक आकांची जिले अपने राज के अच्छे जिलों की फर्दा कर रहे बराबरी कर ले लगे हैं तो हमें लगता है कि हमारी दिशा और गती दोनों सामर्दवान है जब हमारे उन आधिवासिसाथियों को वो मदद मिलती है पी-म जन्मन के द्वारा उनको जो योजना हैं पहुँची थी आबादी बहुत छोटी है लेकिन बहुत दो सुर्दू रिलाकों में छुट-पुट-छुट-पुट परिवार रहते हैं हमने उनको खोच के निकाला है उनके लिए चिंता की है तब लगता है कि संवेदन सिल्टा से जब काम करते हैं तब संतोष कितना मिलता है वर्किंग मुमेन के लिए पेड मेटनिटी लीव बारा हपते से बढ़ा करके छब्विस हपते कर देते हैं तब स्रम नारी का संवाणी करते हैं नारी के पर ये संवेदन सिल्ट भावते निर्णे करते हैं लेकिन उसके गोद में जो बच्चा पला है न उसको एक उत्तम नागरिक बनाने के लिए मा की जो जरुवत है उसमें सरकार रुकावट न बने इस संवेदन सिल्ट भावना से उस दिनने को हम करते हैं जब मेरे दिव्यांग भाई बहन भारतिये साइन लेंग्वेज की बात हो या तो सुगम में भारत का भियान हो उसको लगता है का मेरी भी डिग्नीटी है मेरे पते संवेश के नागरिक संवान के भाव से देखता है और परालंपिक में तो हमारी खिलाडी नही नही ताकत दिखाने लगे हैं तब लगता है कि यह जो मेरा मम भाव है हम सबका मम भाव है उसकी ताकत दजर आती है हमारे ट्रांसजेंडर समाज के पती हम जीस संवेशना के साथ नेड़े बना रहे हैं हम नएने कानून बना रहे हैं उनको संवान का जीवन देने के लिए हम पइस कर रहे हैं तब बड़लाव के हमारी दिशा सही दिता है सेवा भाव से किये गए इन कामों का जो त्रिवीत बार्गोस हम चले हुए इन कामों का एक सीधा सीधा लाव आज उसके परड़ाम के रूप में हमें नजर आ रहा है साड़ साल बात लगातार तीसरी बार आपने हमें देश सेवा का मोका दिया है मेरे एक सो चालिस करोर देश वासी आपने जो आशिरवाद दिये है उस आशिरवाद में मेरे लिए एकी संदेश है जन जन की सेवा हर परिवार की सेवा हर छेत्र की सेवा और सेवा भाव से समाज की शक्ति को साथ ले करके विकास की नई उचाईयों पर पहुंचना 2047 विक्सित भारत के सपने को ले करके चलना उसी एक संदेश को ले कर मैं आज लाल किले की प्राचीर से हमें आशिरवात देने के लिए मैं कोटी कोटी देश वाचियों का सर जुका करके आभार व्यक्त करता हूँ मैं उनके प्रती नत मस्तफ होता हूँ और मैं उनको विश्वात दिलाता हूँ कि हमें नई उचाईयों को नए जोश के साथ आगे बढ़ना है हमें सिर्फ जो हो गया है वो संतोश मान करके बैठने वाले हम लोग नहीं है वो हमारे समस्कार में नहीं है हम कुछ और करने के लिए कुछ और आगे बढ़ने के लिए और कुछ और ने उचाईयों को पार करने के लिए हम आगे बढ़ना चाहते हैं विकास को, सम्रुद्धी को, सप्नों को साकार करने को, संकल्पतों ले जीवन खपाने को, हम अपना स्वभाव बनाना चाहते हैं, देश वाच्यों का स्वभाव बनाना चाहते हैं. मेरे पैरे देश वाच्यों, आज नई सिक्षा नीती, बहुत एक मात्रों में कई राच्यों ने उसको अच्छा इनिसेटिव लिये हैं, और उसके कारण, आज एक 21 सदी के अनुरूप, हमारी सिक्षा व्यवस्ता को जो अंबल देना चाहते हैं, और विक्सित भारत के सपने क लिए जिस प्रकार से माडव समूत तयार करना चाहते हैं, नई सिक्षा नीती बहुत बड़ी भूमिक आदर हैं, मैं नहीं चाहता हूं कि मेरे देश के नवजवानों को अब विदेशों में पढ़ने के लिए मजबूर होना पड़े, मद्नमबर के परिवार के लाखों करो करना पड़े, मेरे मद्नमबर के परिवारों को लाखों करोर रुप्या खर्च करना पड़े, इतना ही नहीं, ऐसे संस्तान निर्माण हो, ताकि विदेशों से लोग भारत के अंदर मुह मुह मुड़े, अभी अभी हमने बिहार का अमारा गवर प्रदित्यात रहा है, नाल उनिवर्सिटी काम करना शुरू कर दिया है, लेकिन हमें सिक्षा के छेत्र में फिर से एक बार सद्यों पुराने उस नालंदा स्पिरीट को जगाना होगा, उस नालंदा स्पिरीट को जीना होगा, उस नालंदा स्पिरीट को लेकर के बड़े विश्वात के साथ विश्व कि ज्ञान की परंपराओं को नई चेतना देने का काम हमें करना होगा मुझे पुक्त अविस्वात है कि नई शिक्षा नीती ने मात्रु भाषा पर बल दिया है मैं राज्य सरकारों से कहूंगा मैं देश की सभी समस्थानों से कहूंगा कि भाषा के कारान हमारे देश की टैल मात्रु भाषा का सामर्थ हमारे देश के छोटे छोटे गरीब से गरीब मा के बेटे को भी सपने पूरा करने का ताकत देता है और इसलिए हमने हमारी मात्रु भाषा में पढ़ाई जीवन में मात्रु भाषा का स्थान परिवार में मात्रु भाषा का स्थान उसकी और हमें बल देना होगा मेरे प्यारे देश्वासियों जिस प्रकार से आज विश्व का बढ़लाओं नजर आ रहा है और सब जाकर के स्कील का महत्व बहुत बढ़ गया है और हम स्कील को और नहीं एक टागत देना चाहते हैं हम इंडिस्ट्री 4.0 को धान मेरा करके हम स्कील डेवलप्मेंट चाहते हैं हम जीवन के हर खेत्र में हम एगरिकल्चर सेक्टर में भी कैपिसिटी बिल्निंग करके इने लिए स्कील डेवलप्मेंट की और बल देना चाहते हैं और हम स्कील इडिया प्रोग्रेम को बहुत व्यापक रूप से इस पार लेकर क्या आए हैं बजेट में भी इसका बहुत बड़ा इस बजेट में इंटर्शिप को भी हमने बल दिया है ताकि हमारे नव जवानों को एक एस्पिर पकारत मैं स्कील युवानों को तयार करना चाहता हूं और दोस्तों आज विश्व की परितितों को देखते हुए मैं साप साप देख रहा हूं कि भारत का स्कील मेंट पावर जो है हमारा स्कील फूल जो नवजवान है वो ग्लोबल जोब मार्केट में अमपनी तमक बनाए हम उस सपने को लेकर के आगे चल रहे हैं साथियों विश्व दिश्टेजी से बदल रहा है जीवन के हर शेत्र में साइंस और टेक्नलोजी का महत्मय बढ़ता चला जारे बाला है हमें साइंस को बहुत बढ़ देना के अवश्यक्ता है और मैंने देखा चंद्रयान की सफल के बार हमारे स्कूल कॉलेज के अंदर साइंस और टेक्नलोजी के प्रती एक नई रूची का मातावन बना है नई दिल्चस भी बढ़ी है तब हमारे सिक्षा संस्तानों ने यह जो मनोभाव बना है उसको नर्चर करने के लिए आगे आना होगा भारत सरकार ने भी सपोर्ट बढ़ा दिया है हमने जाता से ज्यादा चैस स्थापित किये हैं हमने नेशनल रिसर्च फाउंडेशन बना करके हमने उसको एक कानूनी परिवेस्ट में ला करके स्थाई रूप से एक व्यवस्ता विक्सित की हैं ताकि रिसर्च को लेकर के निरंतर बल मिले और निसर फाउंडेशन उसकाम को करें मेरे बड़े गर्व की बात है कि बजेट में हमने एक लाग करोड रुपिया रिसर्च और इनवेशन के लिए हमने देने का निर्णे किया है ताकि हमारे देश के नौजवान के पास जो आइडियाज है उस आइडियाज को हम जमीन पर उ नहार जा रहे हैं कि वैसा कि हमने बहुत ज्यादा था मध्नमबर के परिवार के उनके लाखों करोड और उर्पे खर्च हो जाते हैं और तब जाकर के हमने पिछले कि ड़स साल में कि मेडिकल सीटों को करीब करीब एक लाग कर दिया आज मैं करीब पचीस हजार युवा रसाल विदेश में मेडिकल एक्शूकेशन के लिए जाते हैं और ऐसे इसे देश में जाना पड़ रहा है कभी कभी कि तो मैं सोच सुनता हूं धहरान हो जाता हूं और इसलिए हमने ताइक किया है कि अगले पांच साल में मेडिकल लाइन में 75,000 नई सीटे बनाई जाएगी मेरे प्यारे देश वात यह विक्सिद भारत 2047 वो स्वस्त भारत भी होना चाहिए और जब स्वस्त भारत हो तो आज जो बच्चे हैं उनके पोशन पर आज से ध्यान देने के जरूर और इसलिए हमने विक्सिद भारत की जो पहली पीड़ी है उनकी तरफ विशेद ध्यान दे करके हमने पोशन का एक भ्यान चला है हमने राश्टिये पोशन मिशन चुरू किया है पोशन को हमने प्रात्विक्ता दी है मेरे प्यारे देश वात्जियो हमारी क्रिसी व्यवस्ता को ट्रांस्फर्म करना बहुत जरूरी है समय की मांग है हम सदियों से जिस प्राम्त्वरतामे दबे हुए है जकडे हुए है उससे मुक्ति पानी होगी और हमारे किसानों को उसके लिए हम मदद भी दे रहे है हम उसको ट्रांस्फर्म करने के दिशा में लगातार काम करते हैं आज आशान द्रुन दे रहे हैं किसानों को टेक्नलोजी की मदद दे रहे है किसान जो पैदावर करता हूँ उसको वैलू एडिशन के लिए हम काम कर रहे हैं उसके लिए मार्केटिंग के लिए पूरा प्रबंध करते हैं क्याकि उसको end to end हर जगा पे हैंड होल्डिंग की व्यवस्ता हो उस दिशा में हम काम कर रहे हैं आज अज अब धर्ती माता के प्रती सारा विश्व चिंतिध है जिस प्रकार जे उर्वरक के कारण हमारी धर्ती माता की शहएद दिनों दिन विगरता जा रही है हमारी धर्ती माता की उत्पाचक तक शमता खतम होती चली जा रही है कम होती चली जा रही है और तो समय मैं मेरे देश के लाखों किशानों का अभार वेक्त करना चाहता हूँ, जिनोंने प्राकृतिक खेती का रास्ता चुना है। और हमारी धर्ती माता की सेवा करने का भी उन्होंने बिड़ा उटाया है। और इस बाद बजेट में भी हमने प्राकृतिक खेती को बल देने के लिए बहुत बड़ी योजनाओं के साथ बहुत बड़ा बजेट में प्रावधान किया है। और अर्गनिक फूड का अगर कोई फूड बास्केट बन सकता है तो मेरे देश का किसान बना सकता है। मेरा देश बन सकता है। और इसलिए हम आने वाले दिनों में उस सपने को लेकर के आगे चलना चाहते हैं। ताकि और्गनिक फूड की जो बिश्व की मांग है उस और्गनिक फूड का बास्केट हमारा देश कैसे बने। किसानों का जीवन आसान बने गाउमें टॉड कलास इंटरेट कनेक्टिविटी मिले। किसानों को स्वास्त सुबिदाय मले। किसान के बच्चों को पढ़ने के लिए स्मार्ट स्कूल अवैलेबल हो। किसान के बच्चों को रोजगार उपलब्द हो, छोटी-छोटे खेती के टुकणों पर पुरा परिवाराज जीना बड़ा मुश्किल हो रहा है, तब उनके नव जबानों के लिए वो स्कील मिले, ताकि उनके नए रोजगार मिले, नए आयके साधन बने, इसका एक कॉंप्र प्रयास हम कर रहे हैं, बीते बर्षों में, वुमेन लेट डेवलोप्मेंट मोड़ाई पर हमने काम किया है, इनोवेशन हो, एंप्लोईमेंट हो, एंट्रेप्रिनेर्शिप हो, हर सेक्टर में महिलाओं के कदम बढ़ते जा रहे हैं, महिला ये सिरफ भागी जारी बढ़ा हमारी ऐसा नहीं, महला ये नेत्रुत्र दे रही है, आज अनेक शेत्रों में, आज हमारी रक्षाक्षेता में देखिए, हमारा एरफोर्स हो, हमारी आर्मी हो, हमारी नेवी हो, हमारा स्पेस सेक्टर हो, आज हमारी महलाओं का हम दम खम देख रहे हैं, देश के लिए, लेक चिंता की बाते भी आती हैं और मैं आज लाल के लिए से फिर बार एक अपनी पीड़ा व्यक्त करना चाहता हूं एक समाच के नाते हमें गंबीरता से सोचना होगा कि हमारी माताओं बेहनों बेटियों के प्रती जो अत्याचार हो रहे हैю उसके प्रती देश का आक्रोष है जन समाने का आक्रोष है इस आक्रोष को मैं महसूस कर रहा हूँ इसको देश को समाज को हमारी रवज्य सरकारों को गंबीरता से लेना होगा महिलाओं के विरुद्ध अपरादों की जल्द से जल्द जाच हो रक्षसी कृत्य करने के वालों को जल्द से जल्द कड़ी सजा हो वो समाज में विश्वात पैदा करने के लिए जरूरी है मैं ये भी बताना चाहूंगा कि जब बनातकार की महिलाओं पर अत्याचार की घटनाएं घटती हैं तो उसकी बहुत चर्चा होती है बहुत प्रचार होता है मिडिया में छाया रहता है लेकिन जब ऐसे राक्षे सी मनोवृत्ती व्यक्ति को सजा होती है तो वो खबरों में कही नजर नहीं आती है कौन में कही पढ़ा रहता है अब समाई की मांग है कि जिनको सजा होती है उसकी व्यापक चर्चा होता की ऐसा पाप करने वालों को भी डर पैदा हो कि ये पाप करने की साहलत ये होती है कि फांसी पर लटकना पड़ता है और मुझे लगता है कि ये डर पैदा करना बहुत जरूरी है मेरे प्यारे देश स्वासियो हमारे देश में ऐसी एक आतर बन गई थी सभाव से हम बेश को का मांकरा देश के प्रती गवरोग के भाव का अभाव होना ये पता नहीं क्यों हमारे जहन में गुज गया था और हम तो कभी-कभी तो लेट आये तो कहते थे इंडियन रहे शर्प के साथ हम बोल देते देश को इन चीजों से हमने बाहर लाने में सफलता पाई है किसी जमाने में कहाँ जाता गारे खिलोने भी बाहर से आते थे वो दिन देखे हमने आज मैं गर्व से कह सकता हूँ कि मेरे देश के खिलाओनों दुनिया के बाजार में अपनी थमख लेकर के पहुँच रहा खिलोने हमारे एक्सपोर्ट होने शुरू हुए तो यह जमाना था हम मोबाईल फॉन इंपोर्ट करते थे आज मोबाईल फॉन मैनुफेकिंग का एको सिस्टीम बना है बहुत बड़ा हब बना है और आज मोबाईल फॉन दुनिया में एक्सपोर्ट करने लगे हैं यह भारत की ताकत है सांत्यों भविश के साथ सेमी कंड़क्टर जुड़ा हुआ है आदुनिक टेक्वाव जुड़ी है AI जुड़ा हुआ है हमने सेमी कंड़क्टर मिशन पर काम शुरू किया हर उपकरन में मेडी निया चीप क्यों न हो क्यों ये सपना मेरे देश का नव जवान देगे टेने जहाँ है सारे इस प्रकार के रीसेश काम हिंदुस्तान में होते है तो अब प्रोड़क्शन भी हिंदुस्तान में होगा सेमी कंड़क्टर का काम भी हिंदुस्तान में होगा और हम end-to-end solution दुरिया को देदे की ताकत रखते हैं और हम उसको का साथ हम एक जमाना हम देखा है तूजी के लिए हम कैसा जंगर्ष करते थे आज हर उपकरन में हम देख रहे हैं हम तेजी से आगे बढ़े और फायुजी चिस तेजी से पुरे देश में रोल आउट हुआ हिंदुतान के करीब-करीब सभी ख्षेत्रों में फायुजी पहुँच गया बिश्व में तेज गज़े पहुँचाने में हम आगे रहे और देश सात्यों में और कहा हम रुखने वाले नहीं है फायुजी पे रुख जाना है खमे मन्जूर नहीं है हम सिख जी पर अभी से मिशन बोड में काम कर रहे हैं और बिश्व में हम उसमें भी अपनी धमक जमाएंगे यह मैं विश्वास से कहता हूँ मेरे पहरे साथियो डिफेंस सेक्टर हमारी आदत हो गए थी डिफेंस बजेट कितना ही क्यों न हो लेकिन कभी को सोथता नहीं था कि डिफेंस बजेट बड़ा तो जाता कहा है डिफेंस बजेट विदेशों से खरीदी में चला जाता था अब हम चाहते हैं हम आत्मन निर्फर बने और मैं हमारी डिफेंस फोर्सिस का रदेश से धनिवाद करता हूँ उन्होंने हजारवाज सी चीजे लिस्ट कर दी है उन्होंने ताइक किया है हम विदेश से नहीं लाएंगे राष्ट के लिए जीना क्या कहते हैं यह हमारे सेना के जमानों ने दिखाया है और उसके कारण डिफेंस के सेक्टर में हम आत्मन निर्फर होते चले जा रहे हैं आज डिफेंस मैनिफेक्टरिंग में भारत के पहचान बनिये और मैं आज खुशी जे कह सकता हूँ कि जो देश कभी डिफेंस के हर छोटी मोटी चीज बारते लाता था अज दीरे दीरे दुनिया के कई देशों में हम जो मैनिफेक्टरिंग खेत्र को बढ़वा देना चाहते को गिर्योजगार के लिए सर्वाजिक आवश्यक है आज PLI स्कीम को बहुत बड़ा ही सफलता मिली है FDI reforms उसने भी हमें बहुत बड़ी चाकत दी है MSM इसको बहुत बड़ा बल मिला है नई व्यवस्ताइ विक्सित हुई है और उसके कान हमारा manufacturing sector हम दुनिया का एक manufacturing hub बने जिस देश के पास इतिने नवजवान सक्ती हो जिस देश के अंदर एक सामर्त हो हम manufacturing की दुनिया में भी industry 4.0 हम बहुत बड़ी ताकत के साथ आगे जाना चाहते और इसके लिए आवस्ते skill development उस पर भी हमने बल दिया है और skill development भी हमने नए model ताई किये है हमने जन भागीदारी को जोड़ा आए ताकि तुरंद requirement के नुसा skill development हम कर सके और मुझे भी स्वात है मैं लाल के लिए की प्राचीत से कह रहा हूँ वो दिन दूर नहीं होगा जो भारत industrial manufacturing का हब होगा दुनिया उसकी तरफ देखती होगी आज विश्व की बहुत बड़ी कंपनिया भारत में निवेश करना चाहती है यह चुनाओ के बाद मैंने देखा है मैंने तीसरे कारकाल में जितने लोग मुझे मिलने के लिए मांग कर रहे है वो ज़्यादा तर निवेशक लोग है विश्व भर के निवेशक है वो आना चाहते हैं भारत में निवेश करना चाहते है एक बहुत बड़ा golden opportunity मैं राज्य सरकारों से आगरा करता हूँ कि आप निवेशकों को आकर सिद करने के लिए स्पस्ट निती निधारित कीजिए good governance का अस्वासन दीजिए law and order situation के लिए उनको भरोसा दीजिए हर राज्य एक तंद्र स्पर्धा में आगे आए राज्य राज्य के बीच निवेशकों कुईचने के लिए परदा होनी चाहिए निवेशकों को लिए ताकि उनके राज्य में निवेशक आएंगे उनके राज्य के नव जमानों को स्थानीय रूप से आवसर मिलेगा रोजगार का आवसर मिलेगा नीतियों में परिवर्तन लाना चाहिए तो global requirement का अनुसार नीतियों को राज्यों ने परिवर्थित करना चाहिए लेंड की आवसकता है तो राज्यों ने लेंड बना नहीं चाहिए गुड गवर्णन सिंगल पॉइंट पर काम करने के लिए राज्य जितने प्रोएक्टिव होंगे जितने ज्यादा प्रयास करेंगे जो निवेशक आ रहें वो कभी भी वापिस नहीं जाएंगे बानत सरकार से कामेद होता नहीं है राज्य सरकारों की बहुत बड़ी आवश्यक्ता होती है क्योंकि जो भी प्रोजेक्ट लगने वाला उस राज्य में लगने वाला है उसको हर राज्य के साथ रोजमरा का काम पड़ता है और प्रश्ट नीती के साथ हम आगे आएं देखिए आपको परणाम अपने राज में दिखाई देगा और आपका राज भी चमक उठेगा यह मैं आपको विश्वाद देता हूँ साथियों भारत अपनी बेस्ट क्वालिटी के लिए पहचानी जाए यह बहुत ज़रूरी है अब विश्व के लिए हमें डिजाइन का खेत्रा डिजाइन इन इंडिया इस पर हमने बल देना है हमें कोशिस करनी है अब इंडियन स्टांडर्ड इंटरनेशनल स्टांडर्ड बनने चाहिए इंडियन स्टांडर्ड इंटरनेशनल स्टांडर्ड बनेंगे तब हमारी हर चीज को सहता से महर लग करेगा हमारी सेवा की क्वालिटी पर निर्भर करेगा हमारे एप्रोच की क्वालिटी पर निर्भर करेगा और इसलिए हमें क्वालिटी पर बल दे करके आगे बढ़ना है हमारे पास टालेंट है डिजाइन के छेत्रम हैं दुनिया को बहुत को नयाद दे सकते हैं डिजाइन in India इस आहवान को लेकर के हमें अब आगे चलना है डिजैन इन इडिया and design for the world इस शपने को लेकर के चलना है मैं देख रहा हूँ gaming की दुनिया का बहुत बड़ा market खड़ा हुआ है लेकिन आज भी gaming की दुनिया पर प्रभाव खास करके उन खेलों को बनाने वाले लोग, प्रोड़क करने वाले लोग विज़े इशिक कमाई होती बारत के पास बहुत बड़ी विरासत है हम gaming की दुनिया में बहुत नहीं टैलेंट को लेकर करके आ सकते विश्व के हर बच्चे को हमारे देश के बनी हुई गेमिंग के और आकड़ी कर सकते हैं मैं चाहता हूँ कि भारत के बच्चे भारत के नवजवान भारत के आईटी प्रोफेशनल्स भारत के एईई के प्रोफेशनल्स वे गेमिंग की दुनिया को लीड करें खेलने में नहीं गेमिंग की दुनिया में हमारे प्रोड़क्ट पुरे विश्व में पहुंचने चाहिए और पुरी दुनिया में हमारे एनिमेटर्स काम कर सकते हैं एनिमेशन की दुनिया में हम अपनी दाग जमा सकते हैं, हम उस दिशा में काम करें, मेरे पहरे देश वास्यों, आज विश्व के अंदर, ग्लोबल वार्मिंग, क्लाइमेट चेंज, हर छेतर में चिंता और चर्चा का विश्य रहता है, भारत ने उस दिशा में काभी कतम रात्व परणामों से हमने विश्व को आस्वस्त भी किया है, और विश्व को आश्चेरिय चकीज भी किया है, हम ही हैं, जिन्होंने सिंगल यूज प्लास्टिक पर प्रतिवन लगाया है, हमने रिन्यूबल एनर्जी पर विस्तार किया है, हमने रिन्यूबल एनर्जी को के नहीं ताकत दी है आने वाले कुछ वर्षों में हम नेट जीरो फ्यूचर के और आगे बढ़ रहे हैं मुझे आध है पहरी सेकोर्ड मैं जिन देशों ने अपने लक्ष निर्धारित किये थे आज में लाल के लिए की प्राचिर से मेरे देश वाचों की ताकत दुनिया को बताना चाहता है जी ट्वेंटी देश के समूँ जो नहीं कर पाएं उन मेरे देश के नागरिकों ने करके दिखाया है मेरे देश वाचियों ने करके दिखाया है हिंदुस्तान ने करके दिखाया है पैरिस एकोड के अंदर जो टार्गेट हमने ताई किये थे उन टार्गेट को समय से पहले पूरा करने वाला जी ट्वेंटी देशों के समुम में अगर कोई है तो एक मात्र मेरा हिंदुस्तान है एक मात्र मेरा भारत है और इसले गर्व होता है साथियो रिन्यूबल एनर्जी के टार्गेट हमें पूर गया है हम 2030 तक रिन्यूबल एनर्जी को पांसो घीगावर्ट तक ले जाने के लिए मक्सद से काम पल्पना कर सकते हैं कि कितना बड़ा लक्ष है दुनिया के लोग सिर कि इस लक्ष को भी हम पूरा करके रहेंगे और ये मानवजाग्ती भी सेवा करेगा हमारे भविश्य की सेवा करेगा हमारे बच्चों के उज्वल भविश्य की गारंटी बरेगा हमने 2030 तक हमारे रेलिवे को नेट जिरो एमिशन का लक्ष ले करके हम चलता है साथ को पी- करके इसके सामाने परिवार को मिलेगा जब उसका विजली का मुप्त हो जाएगा इलेक्टरी वेहिकल उसके मांग बढ़ती जा रही है जग पी-म सुर्य गरी जोजरा से वो विजली उतपादन करता है सुर्य से तो उसका वेहिकल का प्रवाज का खर्चा भी वो कम कर सकता है साथियों हम Green Hydrogen Mission लेकर के एक Global Hub बनना चाहते हैं बहुत तेजी से नीतियां बनाई गई है बहुत तेजी से उसका implementation का काम हो रहा है और भारत Green Hydrogen एक New Energy की दिशा में हम चाना चाहते हैं और यह सारे जो प्रयाद चल रहे है Climate की चिंता तो ही है Global Warming की चिंता है लेकिन इसके अंदर Green Jobs की बहुत बड़ी संभावना है और इसलिए आने वाले कालखंड में Green Jobs का महत्वा बढ़ता है तो उसको जब से पहले Capture करने के लिए मेरे देश के नवजवानों का उसर देने के लिए और Green Jobs के लिए एक बहुत बड़ा खेत्र को बढ़ावा दे रहे हैं मेरे प्यारी देशवासियों आज हमारे साथ इस्तिरंगी जंडे की नीशे वो नवजवान बैठे हैं जिन्होंने आलम्पीक की दुनि बढ़ियों को 140 करोर देश वासियों की तरफ से बढ़ाई देता हूं और हम नए सपने नए संकल्प अतंतिक पुर्शात के साथ नए लक्षों को हासिल करने के लिए आगे बढ़ेंगे ऐसा में विश्वास के साथ उनको शुब कामनाय भी देता हूं आने वाले कुछ दिनों में भारत के एक बहुत बड़ा दस्ता परालम्पिक के लिए पैरिस जाना के लिए रवाना होगा मैं मेरे सबी परालम्पिक खिलाडियों को भी रुदेश से बहुत बहुत सुब कामनाय देता हूं साथियों भारत ने जी ट्वेंटी को और्गनायज किया हिंदुस्तान के अनेक शहरों में और्गनायज किया दोसे से जादा इवेंट किये पूरे भिश्व में जी ट्वेंटी का इतना बड़ा व्याप इतना बड़ा कारिकम कभी नहीं हुआ इस बार हुआ इसने एक बात सित्य कर दिया कि भारत में बड़े से बड़े काम कारिकम और्गनाइज करने की ताकत है भारत वो किसी कोई भी हस्पिटालिटी का सामर्द भारत में सबसे जादा है अगर ये सित्य हो चुका है तो साध्यों हिंदुस्तान का सपना है कि साध्यों समाज के आखरी तपके के जो लोग है ये हमारा सामाजिक दाइत्व है अगर कोई पीछे रह जाते हैं तो हमारी आगे बढ़ने की गति कम कर देता है और इसलिए हम आगे बढ़ना चाहते हैं तो भी सफलता तब मिलती हैं पीछे वाले को भी साथ साथ आगे ले आए और इसलिए हम सब कब दाइत्व बनता है कि हमारे समाज में आज भी जो खेत्र पीछे रह गए जो समाज पीछे रह गए जो लोग पीछे रह गए हो हमारे छोटे छोटे किसान हो हमारे जंगलों में रहने वाले मेरे आदिवासी भाई बहनों हमारी माताएं बहने हो हमारे मजदूर हो हमारे शमीख साती हो हमारे कामगार लोग हो इन सब को हमें बराबरी में लाने के लिए हमारे बराबर लाने के लिए बरपूर प्रयास करना है लेकिन अब गती पकड़ गई है अब लंबे दिन तक हमें वो करना नहीं पड़ेगा बहुत जल्द वो हमारे पास पहुंच जाएंगे हमारी बराबरी में आ जाएंगे हमारी ताकत बहुत बढ़ जाएगी और बड़ी संबेदना के साथ हमें इस काम को करना है और इसके अंग्रेजों के नाको दम करने वाला हमारा देश का एक आदिवासी वक्त था। 20-22 साल की हुमर में उसलिए अंग्रेजों के नाको दम ला दिया था। जिसको आज भगवान बिर्शामूंडा के रुप में लोग पूजा कर दे है। भगवान बिर्शाम मुंडा की एक सो पचासवी जैन्ती आ रहे हैं, कि हम सब के लिए प्रेणा का कारण बने, समाज के प्रती, छोटा सा छोटा अब्यक्ति भी देश के लिए कैसी जजवाज रखता है उससे बड़ी प्रेणा, भगवान बिर्शाम मुंडा से अधिक कौन ह हो ठकता है, आईए, हम परसा भगवान बिर्शाम मुंडा की एक सो पचास भी जैन्ती जब मनाएं, सम्वेदन सिल्ता का हमारा व्याप बड़े, समाज के प्रती हमारा ममभाव बने, हम समाज के हर भी व्यक्ति को, गरीबों को, दलीत को, पिछ्रों को, आदिवाशों को, ह हम संक्रपर साथ तो बढ़तो रहे हैं, बहुत आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन ये भी सच है, कि कुछ लोग होते हैं, जो प्रगती देख नहीं सकते हैं, कुछ लोग होते हैं, जो भारत का भला सोच नहीं सकते हैं, जब तक खुद का भला नहों, तब तक उनको किसी का भला अच्छा नहीं लगता है ऐसी विकृत मानसिक्ता से बरविये लोगों की कमी नहीं होती है देश को ऐसे लोगों से बचना होगा बेन निराशा की गर्त में डूबे हुए लोग है ऐसे मुठी बन निराशा की गर्त में डूबे हुए लोग जब उनके गोद में विकुर्ती पलती है तब वो विरास का कारण बन जाती है सर्वनास का कारण बन जाती है एनारकी का मार्ग ले लेती है और तब देश को इतनी बड़ी हानी हो जाती है जिसकी भरपाई करने में हमें नए सिरे से महनत करनी पड़ती है इसलिए ऐसे जो छुटपुट निराशावदी तत्व होते हैं वो सिर्फ निराश ऐतना नहीं है उनकी गोद में विकृती पल रही है ये विकृती विनास के सर्वनास के सपने देख रही है ताने बाने जोड़े की प्रयासों में लगी हुए देश को इसे समझना होगा लेकिन मैं देशवाशों को कहना चाहता कि हम हमारी नेक नियत से हमारी इमानदारी से राश्ट्र के प्रति हमारे समरपन से हम सारी परिश्टित्यों के बावजुद्धी विप्रित मार्ट पर जाने वालों के लिए उनके भी दिल जीत करके हम देश को आगे बढ़ने के हमारे संकल्पे कभी भी पीशे नहीं रटेंगे यह मैं विश्वाद दिला जाना साथियों चुनोतियां है अंगिनित चुनोतियां है चुनोतियां भीतर भी है चुनोतियां बहर भी है और जैसे जैसे हम ताकतवर बनेंगे जैसे जैसे हमारा तबज्जु बढ़ेगा तो चुनोतियां भी बढ़ने वाली है बहर की चुनोतियां और बढ़ने वाली है और मुझे उसका भली पाती अंदाज है लेकिन मैं ऐसी शक्तियों को कहना चाहता भारत का विकाज किसी के लिए संकट ले करके नहीं आता हम विश्व में सम्रुद्ध थे तब भी हमने कभी दुनिया को युद्ध में नहीं जोंका है हम बुद्ध का देश हैं युद्ध हमारी राह नहीं है और इसलिए विश्व चिंतित नहो भारत के आगे बढ़ने से मैं विश्व सम्रुद्ध को विश्वाद दिलाता है कि आप भारत के संस्कारों को समझिए भारत के हजारों साल के इत्यास को समझिए आप हमें संकट मत बालिये आप उन तरकीबों से न जुडिये जिसके कारण पूरी मानुजात का कल्यान करने का सामर्त जिस भूमी में है उस भूमी को ज़्यादा मेहनत कर दी पड़े है लेकिन फिर भी मैं देश वाच्यों को कहना चाहता हूँ चुनोतिया कितनी ही क्योणा हो चुनोति को चुनोति देना ये हिंदुस्तान की फित्रतबह है न हम दिएंगे न हम ठकेंगे न हम रुकेंगे न हम जुकेंगे हम संकल्पों की पूर्ति के लिए 140 करोड देश वाच्यों का भाग्य बदनने के लिए भाग्य सुनिचित करने के लिए राज के सपनों को साकार करने के लिए हम कोई कोर कसर नहीं छोड़ेंगे हर बदनियत वालों को हम हमारी नेक नियत से जीतेंगे यह मैं विश्वाद देता हूँ मेरे पैरे देश वाद यू समाज की मनो रचना अबे भी बदलाव कभी-कभी बहुत-बड़ी चुनोती का कारण बन जा सा है हमारा हर देश्वासी ब्रस्टाचार की दिमक से परिशान रहा है हर स्थर के ब्रस्टाचार ने सामाने मानवी का व्यवस्ताओं के प्रति विश्वात तोड़ दिया उसको अपनी योग्यता च्शंता का प्रति अन्याय की जो गुसा होता है वो राष्ट की प्रक्रति में नुक्षान करता है और इसलिए हमने बाव्यापक गुरुप से परिश्टाचार के खिलाब एक जंग छेड़ा है मैं जानता हूँ इसकी कीमत मुझे चुकानी पड़ती है मेरी प्रतिष्टा को चुमा को आनी पड़ती है लेकिन राष्ट से बड़ी मेरी प्रतिष्टा नहीं हो सकती है राष्ट के सपनों से बड़ा मेरा सपना नहीं हो सकता आरिसलिये इमान दारी के साथ प्रष्टाचार के खिलाप मेरी लड़ाय चारी रहेगी तीवरगती से जारी रहेगी और प्रष्टाचारियों पर कारवाई चुरूर होगी मैं प्रस्ताचारियों के लिए भैका वाता हूँ पादा करना चाहता हूँ ताकि देश के सामान नागरी को लूट लेगी जो परंपरा बनी है उस परंपरा को मुझे रोकना है लेकिन सबसे बढ़ी नई चुनोती आई है प्रस्ताचारियों से निपटना तो है ही कि मेरे ही देश में इतना महान संभिदान हमारे पास होने के बावज़दी कुछ ऐसे लोग निकल रहे हैं जो प्रस्ताचार का महिमा मंदन कर रहे है खुले आम प्रस्ताचार का जैजे कार कर रहे है समाज में इस प्रकार के बीज बोने का जो प्यास हो रहा है प्रस्टाचार का जो महिमा मंदन हो रहा है प्रस्टाचारियों के स्विकार्यता बढ़ाने का जो निरंतर प्यात चल रहा है वो स्वस्त समाज के लिए बहुत बड़ी चिनोती बन गया है बहुत बड़ी चिंता का विश्य बन गया है प्रस्टाचारियों के प्रति समाज में दूरी बनाए रखने से ही किसी भी प्रस्टाचारियों को उस रास्टे पर जाने से डर लगेगा अगर उसका महिमा मनन होगा तो जो आज प्रस्टाचार नहीं करता है उसको भी लगता है कि यह तो समाज में प्रतिष्ठा का रंग बन जाता है उस रास्ते में जाने में बुरा नहीं है मेरे प्यारे देश वाचियो बंगला देश में जो कुछ भी हुआ है उसको लेकर पडोसी देश के नाते चिंता होना मैं इसको समझ सकता हूँ मैं आशा करता हूँ कि वहाँ पर हाला जल्द ही सामान्य होंगे खास करके 140 करोड देश वाचियों की जिनता कि वहाँ हिंदू वहाँ के आलपसंख्यक उस समुदाय की सुरक्षा सुनिश्चित हो भारत हमेशा चाहता है कि हमारे पड़ोसी देश सूख और शांती के मार्क पर चले शांती के प्रति हमारा कमिट्मेंट है हमारे संस्कार है हमाने वाले दिनों में बंगला देश के विकास यात्रा में हमेशा हमारा सुब्चिंतन ही रहेगा क्योंकि हम मानवजाद की भलाई सोचने वाले लोग हैं मेरे पहरे देश वासियों हमारे समिधान को 75 वर्ष हो रहे हैं भारत के समिधान के 75 वर्ष की यात्रा देश को एक बनाना देश को स्रेष्ट बनाने में बहुत बड़ी भूमी का रही है भारत के लोक तंत्र को मजबूती देने में हमारे देश के समिधान की बहुत बड़ी भूमी का रही है हमारे देश के दलीत, पिडीत, सोचित, बन्चीत को सुरक्षा देने का बहुत बड़ा काम हमारे समिधान ने किया है अब जब समिधान के पत्तर वर्स हम बनाने जा रहे हैं तब हम देश वाशियों ने समिधान में निर्देश्ट कर्तवे के भाव पर बल देना बहुत जरूरी है और जब मैं कर्तवे की बात करता हूँ तब मैं सर्म नागरिकों पर बोज बनाना नहीं चाहता हूँ कर्तवे केंद्र सरकार के भी है कर्तवे केंद्र सरकार के है मुलाजिम के भी है कर्तवे राज्य सरकारों के भी है राज्य सरकार के है मुलाजिम के है कर्टब्य हर्थानिय स्वरायत संस्ता के है चाहे पंचायत हो नगरपाली का हो मानगरपाली का हो तैसिल हो जिला हो हर किसी के कर्टब्य है लेकिन साथ साथ 140 करोर देश वाच्यों की कर्टब्य है अगर हम सब मिल करके अपने कर्तव्यों का निर्वा करेंगे तो हम अपने आप औरों के अधिकारों की रक्षा करने के लिए निमित बनेंगे और जब कर्तव्य का पालन होता है तब अधिकारों की रक्षा निहीत होती है उसके लिए कोई अलग से प्रयास करने की जुरूत नहीं पढ़ जाती है मैं चाहता हूँ कि हमारे इस बाव को लेकर हम चलेंगे हमारा लोकतंतर भी मजबूत होगा हमारा सामर्त और बढ़ेगा और हम एक नई शक्ति के साथ आगे बढ़ेंगे मेरे प्यारे देश वास्यो हमारे देश में सुप्रिम कौट ने बार बार युनिफरम सिविल कोड को लेकर चर्चा की है अनेक बार आदेश दिये है क्योंकि देश के एक बहुत बड़ा वर्ग मानता है और उसमें सच्चाई भी है कि जिस सिवील कोड को हम लेकर के जी रहे हैं वो सिवील कोड सच मुझ में तो एक प्रकार का कॉम्मिनल सिवील कोड है बेदबाव करने वाला सिवील कोड है ऐसे सिवील कोड से जब समिदान के 75 वर्ष मना रहे हैं और सम्विदान की भावना भी जो हमें कहती है करने के लिए देश की सुप्रिम कौर्ट भी हमें कहती है करने के लिए और तब जो सम्विदान निर्माताओं का सपना था उस सपने को पूरा करना हम सब का दाइत्व है और मैं मानता हूँ इस गंबीर विशेपर देश में चर् करते हैं जो उच्छ नीच का कारण बन जाते हैं ऐसे कानूनों को आधुनिक समाज में कोई स्थान नहीं हो सकता है और इसलिए मैं तो कहूंगा अब समय की मांग है कि देश में एक सेकुलर सिविल कोड हो हमने कॉमिनल सिविल कोड में 35 साल बिताए हैं अब हमें सेकुलर सिव सिविल कोड की तरफ जाना होगा और सब जाकर के देश में धर्मे के आधार पर जो बेदबाव हो रहे हैं सामान्य नागरी को जो दुरी महसूस होती है उससे हमें मुक्ति मिलेगी मेरे प्यारे देश वाजियो जब मैं देश पर एक चिंता हमेशा कहता हूँ परिवारबाद जातिवाद भारत के लोग तंत्र को बहुत मुक्षान कर रहा है देश को राजनीती को हमें परिवारबाद और जातिवाद से मुक्ति द्रानी होगी आज हमने मैं देख रहा हूँ मेरे सामने जो नौजवान है उसमें लिखा हुआ है माय भारत जिस संगतिर का नाम है उसकी चर्टा लिखी है यहां बहुत बढ़िया तरीके से लिखा हुआ है माय भारत के नेक मिशन है एक मिशन ये भी है कि हम जलत से जल देश में राजनीतिक जीवन में जन प्रतिदीती के रुपे हैं एक लाख ऐसे नवजवानों को आगे लाना चाहते हैं शुरुवात में एक लाख नवजवानों को आगे लाना चाहते हैं जिनके परिवार में किसी का भी कोई राजनीतिक बैक्ग्राउंड ना हो जिसके माता पीता भाई बहन चाचा मामा मामी कभी भी राजनीति में नहीं रहे किसी भी पीडी में नहीं रहे ऐसे होनहार नवजवानों को फ्रेश ब्लड एक लाख चाहिए वो पंचायत में आए चाहिए नगरपालीका में आए चाहिए जिला परिशतों में आए चाहिए विदान सबा में आए लोग सबा में आए एक लाख नए नवजवान कोई भी प्रकार का पुर्वकार राजनीति दितियास उनके परिवार का पड़ाओ ऐसे फ्रेश लोग राजनीति में आएं ताकि जाती वाद से मुक्ति मिले परिवार वाद से मुक्ति मिले लोग तंत्र को समुर्दि मिले और जरूरी नहीं है कि एक दल में जाए उनको जो पसंद हो दल में जाए उस दल में जाकरके वो जन प्रतिती बन करके आग बंद नहीं हैं ऐसे फ्रेश ब्लड आएंगे तो सोज भी नहीं आएगी सामर्थ भी नहीं आएगा लोग तंत्र सम्रुद्ध होगा और इसलिए हमें इस दिशा में आगे हो रहा है और मैं चाहूंगा कि देश ने बार-बार चुनाओ इस देश की प्रगेती में रुकावड बन रहे हैं गतिरोत पजा कर रहे हैं आज कोई भी योजना को चुनाओ के साथ जोड़ देना आसान हो गया है क्योंकि हर तिन महिने चации्म ही चल रहा है कोई भी योजना जाहिर करोगा आप तो मीडिया में जगेंगे चुनाव आया तो फलाना हो गया हर काम को चुनाव के रंग से रंग दिया गया है और इसलिए देश में व्यापक चर्चा हुई है सभी राजनितिक दलों ने अपने विचार रखे हैं एक कमिटी ने बहुत बढ़िया अपना रिपोर्ट तयार किया है वन नेशन वन इलेक्षन के लिए देश को आगे आना होगा मेलाल किने से तिरेंगे की साक्षी मैं देश के राजनितिक दलों से आगर करता हूँ देश के समिधान को समझने वाले लोगों से आगर करता हूँ कि भारत की प्रगती के लिए भारत के समझाधनों का सरबातिक उप्योग जन सामाने के लिए हुश के लिए वन नेशन वन इलेक्षन के सपने को साकार करने के लिए हमें आगे आना चाहिए मेरे प्यारे देश वास्यों बारत का स्वार्णिम कालखंड है 2047 विक्षित भारत यह हमारी प्रतिच्छा कर रहा है बांधाये रुकावटे चुलोतिया उसको पुनास्त करके एक दड़ संकल्प के साथ यह देश चलने के लिए प्रतिबद्ध है और साथ्यों मैं साप देख रहा हूं मेरे विशारों में कोई जीजक नहीं है मेरे सपनों के सामने कोई परदा नहीं है मैं साप साप देख सकता हूं कि यह देश 140 करोर देश वाचियों के परिश्रम से हमारे पूरवजों का खुन हमारी रगों में है अगर वो 40 करोर लोग आजादी के सपनों को पूर्ण कर सकते हैं तो 140 करोर देशवासी संबुरुद्ध बारत के सपने को साकार कर सकते हैं और मैंने पहले भी कहा था कि मैरे तीसरे टम में देश तीसरी एकॉनमी तो बनेगा ही लेकिन मैं तीन गुना काम करूंगा तीन गुना तेज गती से काम करूंगा तीन गुना व्यापकता से काम करूंगा ताकि देश के लिए जो सपने है वो बहुत निकट में पुरे हो मेरा हर पल देश के लिए है मेरा हर्षन देश के लिए है मेरा कान कान सिर्फ और सरफ मा भारती के लिए है और इसलिए 24 by 7 for 2047 इस प्रतिवध्यता के साथ आएए मैं देश वास्यों का हवान करता हूँ हमारे पुर्वजोनों जो सप्णों देखे थे उन सप्णों को हम संकल पमराए अपने सप्णों को जोडे अपने पुर्शार्थ को जोडे और इकीसी सदी जो भारत की सदी है उस सदी में स्वर्णिम भारत बनाके रहे उसी सदी में हम विट्शित बारत बनाके रहे और उन सप्णों को पूरा करते हुए आगे बढ़े और स्वर्णिम भारत में 45 साल की यात्रा के बाद एक नए मुकाम पर बढ़ रहा है तब हम कोई कोई कोर कसर नहीं छोड़े और मैं आप को विश्वाद दिलाता हूँ आपने मुझे जो दाईत्त दिया है मैं कोई कोर कसर नहीं छोड़ोंगा मैं महनत में कभी पीशे नहीं रहूँगा मैं साहस में कभी कतराता नहीं हूँ मैं चुनोतों से कभी टकराते से डरता नहीं हूँ क्यों? क्योंकि मैं आप के लिए जीता हूँ मैं आप के भविश्य के लिए जीता हूँ और उस सपनों को पूरा करने के लिए आज दाष्ट द्वज के शाया में तिरंगे की शाया में दर्शंक्रप के साथ हम आगे बढ़ें इसे के साथ मेरे साथ बोलिए भारत माता की बारत माता की बंदे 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 जाहिन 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 झाल झाल